तो हे गैज जास आप लोग देख सकते हो इस लेड़ी के पूरे ही हेड पे देखिए बहुत ही तगड़े वाले कीड़े लग चुके हैं और फिर वायरस भी और हम चाकू की मादम से इसको रिमूव करेंगे बहुत ही सेप और ओसम तरीके से तो यह हमारा गिनावना टाइब के कीड़ा था यह जो की रिमूव हो चुका है बहुत ही ओसम तरीके से और यह केचुवाले कीड़े को भी हमने काटके बहुत ही सेप तरीके से रिमूव कर दिया है पूरा और यह भी थोड़े बहुत घरनावना टाइब की कीड़े थे इसको भी हम लोगों ने बहुत ही सेब तरीकी से रिमूव कर दिया है और ये फंगल टाइब की कीड़े थी इसको भी हम लोग ने सेब तरीकी से रिमूव कर चुके हैं हम लोग और ये बिकिन और टाइब की कीड़े ये भी रिमूव हो चुके हैं बहुत ही आवसम और सेब तरीके से तो हमारा फ्लैक वाला चाप बहुत ही आवसम तरीके से काठा बहुत सारे कीड़े को आगे हमारा मैंगोड्स काटने वाला कठा तो देखिए मैंगोड्स वाले कीड़े को बहुत ही सेब और आवसम तरीके से रिमूव कर दिया है और ये छोटे-छोटे घिनावने टाइब के फंगल थे उसको भी रिमूव कर दिये हम लोग हमारा बेल्चा वाला कटर था उकी सीब तरीके से घिनावने टाइब के कीड़े को गिरा दिया है और ये लिजलीजी वाली कीड़े हैं इसको भी हम लोगों ने चाकू के मादम से कटके रिमूव कर दिया ट्रीट्मेंट करके इस पर एक बॉटल आ गया है हम इसके दवा छिड़का कर देंगे तो देखे दवा छिड़का हो गया है बहुत ही सेप और आसम तरीके से अब हमारा रोई आ गया कॉटन वाला तो टाइमर चलने देते हैं टाइमर चलने के बाद देखते हैं फाइनल डिजल्ट हमारा क्या लोगों का ट्रीटमेंट हो चुका है बहुत ही ऑसम तरीके से